नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो आज हम करेंगे आपके अध्याय kab aau ke prshan uttar। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, सेठ ने किस रंग में कपड़ा रंगने को कहा? उत्तर, सेठ ने अवंती से किसी भी रंग में कपड़ा रंगने को नहीं कहा, क्योंकि वह तो सिर्फ उसे दुखी करना चाहता था। दूसरा प्रश्न, अवंती ने कपड़ा अलमारी में बंद कर दिया क्यों? उत्तर है, अवंती सेठ का इरादा जान गया था, इसलिए उसने कपड़ा अलमारी में बंद कर दिया। तीसरा प्रश्न, सेठ कपड़ा लेने किस दिन आया होगा? उत्तर है, सेठ कपड़ा लेने किसी भी दिन नहीं आया होगा। अगला प्रश्न है, नीचे के वाक्यों में कुछ हरी भरी सब्जियों के नाम छिपे हैं, ढूंढो तो ज़रा। उत्तर है, अब भागो भी बारिश होने लगी। इसमें गो और भी मिलके गोभी बनता है। मामू लीला मौसी कहाँ है? इसमें मिलता है मूली। शीला के पास बैग नहीं है, बैंगन। रानी बोली हमसे मत बोलो, सेम। गोपाल कबूतर उड़ा दो, तो इसमें पालक है। इसमें गोपाल का पा और ल, कबूतर का क मिलके पालक बनाता है। अब अगला प्रश्न है, सही जोड़े मिलाओ। इसमें मैंने सबको मिला रखा है। जैसे ऊंची है उसे बुलंद से, प्रशंसा को तारीफ से, कतई बिल्कुल, ईर्ष्या जलन, ज़रूर अवश्य। अगला प्रश्न है, चित्रों को देखो, क्या इन्हें देखकर कुछ मुहावरे या कहावतें याद आती हैं? उन्हें लिखो। इसमें एक दिया जलता हुआ है और इसमें इसके लिए हमें होगा मुहावरा अंधेरा, तो दिया तले अंधेरा वो है, या चिराग तले अंधेरा। अब अगले चित्र में दिया हुआ है एक हाथ और आरसी वर्ड दिया हुआ है, तो इसका मुहावरा है हाथ कंगन को आरसी क्या। अब अगला एक हाथ दिया हुआ है और आस्तीन है, तो इसका अर्थ है आस्तीन का सांप, मुहावरा। अगला है एक बच्ची दो ग्यारह नंबर लेके खड़ी है, नीचे ग्यारह लिखा है, एक और एक ग्यारह, इससे ये मुहावरा बनता है। अब अगला प्रश्न है, कहो कहानी। विद्यालय, गुरुजी, छुट्टी, बंदर, डंडा, पेड़, केला, ताली, बच्चे, भूख, इन शब्दों को पढ़कर तुम्हारे मन में कई बातें आई होंगी। इन सब चीज़ों के बारे में एक छोटी कहानी बनाओ और अपने साथियों को सुनाओ। उत्तर, विद्यालय में गुरुजी विद्यार्थियों को बिठा कक्षा में पढ़ा रहे थे। कुछ देर बाद आधी छुट्टी का समय होने वाला था। तभी एक बंदर वहां आया। गुरुजी डंडा लेकर उसके पीछे भागे। बंदर पेड़ पर चढ़ गया। एक बच्चे ने बंदर की तरफ केला फेंका। बंदर को भूख लगी थी, वह केले को लपक कर खा गया। सब बच्चे बंदर को केला लपक कर खाता देखकर ताली बजाने लगे। केला खाकर चला गया।
प्रश्न, एक रुमाल का छोटा सा कपड़ा उछाल कर देखो, किसका रुमाल सबसे ऊपर उछलता है? उत्तर है, रुमाल लगभग एक समान ऊंचाई तक ही उछलते हैं। दूसरा प्रश्न, रुमाल के साथ बिना कुछ बांधे इसे और ऊंचा कैसे उछाला जा सकता है? रुमाल के साथ बिना बांधे उसकी छोटी सी तह बनाकर उसे और ऊंचा उछाला जा सकता है। अब अगला प्रश्न है, रंगाई शब्द रंग से बना है, इसी तरह और शब्द बनाओ। तो साफ से सफाई, चढ़ से चढ़ाई, बन से बनाई। अगला प्रश्न, जिन शब्दों में नीचे रेखा खींची है उसका मतलब बताओ। उत्तर, मुझे बैंगनी रंग कतई अच्छा नहीं लगता। कतई का अर्थ है बिल्कुल। अवंती ने सेठ का मंसूबा भांप लिया। मंसूबा का अर्थ है इरादा। मैं तुम्हारा हुनर देखना चाहता हूँ। हुनर का अर्थ है निपुणता या स्किल। सेठ बुलंद आवाज में बोला। बोला आवाज का अर्थ है स्वर या बोलना। सेठ को ईर्ष्या होने लगी। ईर्ष्या का अर्थ है जलन या जलसी। रंग के बारे में मेरी कोई खास पसंद तो है नहीं, तो खास का अर्थ होता है विशेष, स्पेसिफिक। प्रश्न है, आफती के बारे में कुछ वाक्य लिखो। तुम उसके कपड़ों, शक्ल सूरत, पशु, पालतू पशु, बुद्धि आदि के बारे में बता सकती हो। उत्तर है, आफती ने जोकरों वाले कपड़े पहन रखे थे। उसकी शक्ल सूरत भी जोकर जैसी थी। उसके चेहरे पर दाढ़ी मूछ और सिर पर टोपी थी। उसने गधा पाला था। उसकी बुद्धि बड़ी तेज थी। वह शारीरिक शक्ति की अपेक्षा बुद्धि से काम लेना लेता था। वह बहुत ही समझदार सयाना था। अगला प्रश्न है, जोड़े ढूंढो। जैसे दिन को दिन, मेला को मेला के साथ मेला हो सकता है। ऊपर दिए गए शब्दों के जोड़ों में केवल एक मात्रा बदली गई है। किसी भी मात्रा को बदलने से अर्थ बदल जाता है। ऐसे और जोड़े बनाओ। देख कौन सबसे ज़्यादा जोड़े ढूंढ पाता है। तो जैसे दिन है उसके अंदर जो मात्रा है उसको बदल देते हैं, तो दीन, दिन का अर्थ होता है डे और दीन का अर्थ होता है गरीब। ऐसे ही करना है। आदि आदि, खिल खिल, छिन छिन, सूत सूत, जाति जाति, पीला पीला, कुल कूल, मिल मील। तो इसके अंदर केवल मात्राओं को चेंज किया है जिससे कि इनका अर्थ भी बदल जाता है। और जैसे नीचे वाला है मिल और मील, मील जो है वो डिस्टेंस नापने के लिए होता है और मिल जैसे फ्लोर मिल होती है। कुल और कूल, कुल का मतलब टोटल और कूल का मतलब ठंडा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आप स्वयं करेंगे। उससे आगे का प्रश्न है, क्या है फालतू प्रश्न? कभी कभी हम अपनी बातें करते हुए ऐसे शब्द भी बोल देते हैं जिनकी कोई ज़रूरत नहीं होती। इसी तरह इन वाक्यों में कुछ शब्द फालतू हैं, उन्हें ढूंढकर अलग करो। बाजार से हरी धनिया पत्ती भी ले आना, एक पीला पका पपीता काट दो। अरे रस में इतनी सारी ठंडी बर्फ़ क्यों डाल दी? ज़ेबा बगीचे से दो तरबूज तोड़ लाओ, बेकार की फालतू बातें मत करो। तो इसके अंदर देखो कई चीज़ें रिपीट हो रही हैं, जैसे पत्ती, पीला, ठंडी, ताज़ा, फालतू, इनकी आवश्यकता नहीं है। इसी के साथ प्रश्नोत्तर समाप्त होते हैं। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। E-adhapak को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।